नमस्कार में दिपाली अब सभी का सवाग दिपाली ऑस्टो में करते हूँ देखते हैं आज का दिन अनी की 23 जलाई 2023 कैसा जाने वाला है तो चली शुरूत करते हैं में शाशी वालों गर आज के दिन की मैं बात करूँ तो आज के दिन आपको स्वाट समंधी दिखतें और हो स इसलिए आज के दिन आपको सोच के समझ के चीजों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ने की जरूरत है अगर आप कोई इलाज चल रहा है या डॉक्टरी निरीक्षन या परीक्षन की जरूरत है तो आज के दिन उसको नजर अंदाज ना करें स्वास समंधी सारे आसपेक आसकते हैं लेकिन स्वास समंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं तो उसको इग्नॉर ना करें बात करते हैं वरिश्व राशी वालों के लिए आपके लिए सिच्वेशन जनकूल है मन आपका शान्त है विचारधाराएं प्रबल हैं स्ट्रॉंगस परिस्टियल पे आप अलर जराएंगी साथी साथ आज के दिन आपको भी खान पान पे थोड़ा सा नियंतरन रखने की जरूरत है बात करते हैं मित्वन राशी वालों के लिए आपका स्वास मित्वन राशी वालों आज के दिन सही रहेगा मन थोड़ा सा विचलित रह सकता है कारश शेतर में उन्नती को लेकर अगर कोई आपको बांधना चाहता है तो उसमें सोच के समझ के यह हो सके तो second opinion लेने के बाद ही आपको उसमें अपना signature करना चाहिए या आगे बढ़ना चाहिए साथी साथ कारे शेत्र में आज के दिन सोच समझ कर communication को clarity के साथ आगे बढ़ाते हुए दिन को बिताना चाहिए बात करते हैं करक्राशी वालों के लिए आपका दिन करक्राशी वालों बिल्कुल ठीक रहेगा आज के दिन समानेता परिस्तिती रहेगी खास होता चड़ाव देखने को नहीं मिलेगा स्वास समंधी चिंता एक कम ह परिवार में आज के दिन कुछ नई शुब संकेत देखने को मिल सकता है चोटी मूटी गेट तुगेदर भी हो सकती है जो आपकी सिचुएशन को और जदा पॉजिटिव करके जा सकती है आज के दिन आपको सयमित आहार और संतुलित वहवार रखने की जरूरत है आज के द सिंख्राशी वालों आपको सथा सकती है मन आपका शांत रह सकता है साथी साथ आज के दिन कारिशेत्र में कुछ ना कुछ मिस कॉम्मिनिकेशन होने कि वजत से मिसटर्सन्डिंग हो सकती है तो आज के दिन कॉमिनिकेशन को κलियर रखना है और अपने स्टैंड को आपको क् और लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी आज के दिन आपके लिए कोई ना कोई एक positive आवसार या कोई ना कोई opportunity भी लेकर आएगा जहांपर आपके और आपके परिवार के लिए कोई शुब संकेत या शुब समचार मिल सकता है बात करते हैं कने राशिवालों के नेगेटिव सिनारियो इंडिकेटिव नहीं है जितनी निष्ठा के साथ आप आगे चल रहे हैं काम काज कर रहे हैं वैसे ही चलते चलिए पॉजिटिव सिचुवेशन आपके लिए अल्रोडी बन चुकी हैं मन आपका शांत रहेगा साथी साथ आज के दिन अपने उपर भी आज के दिन टाइम निकानने की अध्यान देने की जरूरत है बात करते हैं तुला राशी बालों के लिए तुला राशी बालों आज के दिन आपको स्वास्त के प्रती थोड़ा सा चिंतित रहने की जरूरत है अगर आपका कोई इलाज चल रहा है तो दवाओं के प्रती ला planning करने की कोशिश कर रहे थे और चलते चलते उसमें विराम लग रहा था तो अब समय आ गया है जहां पर आप सारे pending matters को आज के दिन टेक अप कर सकते हैं स्वास्त को भी आज के दिन ignore ना करते हुए पुराने financial matters को अगर address करेंगे तो आपके लिए पर इस्तिति अनुकूल होती भी नजर आएंगी बात करते हैं व्रिश्चिक्राशी वालों के लिए situations व्रिश्चिक्राशी वालों आपके लिए बिल्कुल सही है आज के दिन कुछ खास नयापन देखने को नहीं मिलेगा जैसे चल रहा है वैसे चल नहीं है नए अफसर नौकरी चेंज करने के आर्थिक स्थिर्ता के या बिजनस अगर आपका निजी वैवसाय उसके विस्तार के लिए आपके सामने आने शुरू हो जाएंगे उसको अगर आप टेक अप करेंगे तो आपके लिए और अच्छी परिस्टिती बनती भी नजर नहीं है साथी साथ आज के दिन कारेश शेत्र में बोज आपके उपर वर्क लोड ये वर्क प्रेशर जादा हो सकता तो उसको लेकर थोड़े से चिंतित हो सकते हैं और पॉस्टिविटी को इंब्रेस करी आगे बढ़ते चलिए सब तरफ से आपको सपोर्ट भी आपको मिल कारेश शेत्र में भी मिलेगा और परिवार में भी आपको सपोर्ट मिलता हूँ नजर आएगा बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए मकर राशी वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन काफे सदा व्यस्त हो सकता है परिवार में भी चिंता हो सकती है स्वास भी ऐसा निवेश मत करिए जो आपकी सिटुएशन को और जदा नेगेटिव कर सकता है सोच समझ कर आगे बढ़िए निवेश करने के पैटन को भी समझने की कोशिश करिए अगर लगातार आपको निवेश कर रहे हैं और लॉसिस हो रहे हैं तो उसको रोकिए और थोड़ा सा विराम लीजे थोड़ा सा विश्राम करिए कुछ समय के बाद फिर से आप अपने स्ट्राटेजी को रिव्यू करके आगे बढ़ सकते हैं जलबाजी में कोई भी स्टेप लेंगे तो नुकसान आप ही का होगा बात करते हैं कुमराशी वालों के लिए सिटुएशन सापके कुमराशी वालों कुछ खास नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा हाला कि मन शांत रहेगा पॉजिटिव रहेंगी कॉंफिडेंस लेविल में भी जाफा होते हुए देखेंगे पर आकरम में व्रिद्धी रहेगी अपर बॉसेज या उच अधिकारियों से आज के गुड प्रॉफिटिबल वेंचर के रूप में वो आज के दिन आपको समझ में आ सकता है किसी वेक्ति विशेश की तरफ से भी कोई बहुमूली राय आज के दिन मिल सकती है मात करते हैं मीन राशी वालों के लिए पॉजिटिविटी बनी हुई है मीन राशी वालों मन आप को सब तरफ से शुबता या शुब संकेत देखने को मिलेगा लंबे समय से चल रहा है अगर कोई पारिवार एक रिन है जो आपको लगता है कि उसकी पूर्ती और रिपेमेंट होने में दिक्कत आ रही थी अब उसमें भी आपको कंसिस्टेंसी देखेंगे आप और रिपेम में बिमारियां अकारण रहती थी करेश रहता था तो अब वो परिस्तिती सौटेड या सौट आउट होती हुए नजर आएगी इस एक साथ मुझे आ गया दीजे मैं कल फिर आजरूंगे नमसकार